दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में किसी भी कंपनी में अच्छे फंडामेंटल एनालिसिस के साथ ही साथ अगर वो कंपनी bonus shares और Stock Split करती है अपने, तो आपको एक मल्टी बैगर रिटर्न्स मिलने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से stock4retail पर stock market से जुड़ी एक नई जानकारी के साथ। तो दोस्तों, आपकी स्क्रीन पे जो दिख रहा है के सॉल्व्स इंडिया लिमिटेड चार सौ तैंतीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। बीस रुपये की आज इसने बढ़त दिखाई है और एक तरह से अपर सर्किट हिट किया। अपर सर्किट हिट क्यों किया है, इसके पीछे का रीज़न आपको क्लियरली समझ में आ जाएगा जब इसका पिछला एक वीक का हम चार्ट देखेंगे। तो यहाँ पे अगर एक वीक का चार्ट हम लगा देते हैं इसका, तो आप देख सकते हैं कि एक वीक के चार्ट पे इन्होंने तीन परसेंट का नेगेटिव रिटर्न्स दिया। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा तो चार सौ अट्ठाईस रुपये से ये गिरकर तीन सौ पचास रुपये तक आ गया था वेडनेसडे, यानी कि पिछला जो वेडनेसडे था, अगर हम देखें कि वेडनेसडे क्या था तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे दो तारीख के आसपास ये तीन सौ पचास रुपये के आसपास आ चुका था। अब इसमें इंपॉर्टेंट बात देखें आप, इंपॉर्टेंट बात आप देख सकते हैं कि डिविडेंड पे कर रही है, ठीक है। डिविडेंड पे करने के साथ ही साथ यहाँ पे थ्री इज टू वन का Bonus Share इशू किया था। थ्री इज टू वन का Bonus Share जो कि चार जून दो हज़ार इक्कीस को एक्स डेट थी इसकी। और इसके बाद यहाँ पे आपको आज के दिन यानी कि सात जून दो हज़ार इक्कीस को अपर सर्किट देखने को मिल रहा है, ठीक है। थ्री इज टू वन कहने का मतलब यहाँ पे अगर आपके पास के सॉल्स इंडिया के एक share होते तो bonus shares इशूइंग के बाद आपके पास हो जाते तीन शेयर्स। तो क्लियरली आप सोच सकते हैं कि Bonus Share कितना इम्पॉर्टेंट होता है आपके इन्वेस्टमेंट के लिए। अब यहाँ पे share प्राइस बढ़ रहा है, मान लीजिए एक दो साल के बाद फिर से share प्राइस बारह सौ, तेरह सौ, चौदह सौ रुपये तक आ जाता है, तो आपका जो इन्वेस्टमेंट था यहाँ पे केवल हज़ार रुपये या ग्यारह सौ रुपये का इन्वेस्टमेंट वो बन जाता है यहाँ पे चार हज़ार, पाँच हज़ार का इन्वेस्टमेंट पे रिटर्न्स। तो आप क्लियरली समझ सकते हैं कि मल्टीफोल्ड मल्टी बैगर रिटर्न्स देने की ताकत होती है bonus shares इशूइंग कंपनियों में, ठीक है। यहाँ पे इरकॉन इंटरनेशनल लिमिटेड देखिए सैंतालीस रुपये का ट्रेड कर रहा है ये आज के दिन। और यहाँ पे अगर हम डिटेल देखें कि भाई इसे इन्होंने कोई Bonus Share इशू किया है तो आप ये क्लियरली देख सकते हैं कि यहाँ पे Bonus Share इन्होंने इशू किया है ट्वेंटीथ मई ट्वेंटी ट्वेंटी वन को। तो जो एक्स डेट थी वो बीस मई दो हज़ार इक्कीस की थी, ठीक है। तो यहाँ पे क्लियरली Bonus Share के बाद क्या होता है कि प्राइस जो है उसी हिसाब से एडजस्ट हो जाता है। तो अगर वन इस टू वन का Bonus Share है तो मान लीजिए कि जो share प्राइस है Bonus Share इशूइंग के पहले सौ रुपये की है, तो Bonus Share इशूइंग के बाद वो प्राइस पचास रुपये की हो जाएगी, जो कि आपको यहाँ पे इरकॉन इंटरनेशनल लिमिटेड के केस में दिख रहा है। इन्होंने Share Split भी कर रखा है, तो क्लियरली ये जो सैंतालीस रुपये का प्राइस है, सैंतालीस रुपये का ना होके सौ रुपये के ऊपर है, ठीक है। यहाँ पे जय भारत मारुति लिमिटेड देखिए दो सौ उनतीस रुपये का ये चल रहा है, अभी दो सौ उनतीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। और यहाँ पे अगर हम इवेंट्स में देखें तो आप देख सकते हैं कि इवेंट्स में क्लियरली इन्होंने Bonus Share इशू किया है। तो यहाँ पे आप ध्यान दीजिए तो आप देख सकते हैं कि वन इस टू वन का Bonus Share इशू किया है सात जून 2021 यानी कि आज के दिन इसकी एक्स डेट है। तो ये जो तीनों शेयर्स हमने डिस्कस कर रहे हैं अभी यहाँ पे राइट, ये तीनों ऑलरेडी हम अपनी वीडियोस में पहले डिस्कस कर चुके हैं। इनके स्टॉक प्राइसेस जब कम हुआ करते थे तब हमने डिस्कस किए थे कि आप इनको बाई कर सकते हैं, आप इनकी पोर्टफोलियो में अपने होल्ड करते हैं तो आपको Bonus Share मिलेगा। तो आज के दिन ये एक्स डेट है इसकी बोनस की, यानी कि आज के दिन ये जो प्राइस आपको दिख रहा है जस्ट 50% कम पे दिख रहा है, यानी कि कल के दिन इसका स्टॉक प्राइस आपको करीब साढ़े पाँच सौ छः सौ रुपये के आसपास देखने को मिल रहा होगा। यानी कि 6 जून 2021 को पाँच साढ़े पाँच सौ रुपये पे ट्रेड करने वाला जय भारत मारुति लिमिटेड आज के दिन दो सौ उनतीस रुपये पे ट्रेड कर रहा है, just because of bonus shares issuance. ठीक है, तो हम यहाँ पे ऐसे शेयर्स की बात कर रहे हैं जिनकी हमने डिस्कशंस कर रखी है पहले ऑलरेडी, और हम यहाँ पे देख रहे हैं कि वो कैसे Bonus shares के बाद प्राइस तो कम होती है, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करते हैं तो आपको फिर से वही प्राइस अटेन होती है और फिर से एक अच्छा खासा रिटर्न्स मिलने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं एस्ट्रल लिमिटेड अठारह सौ नब्बे रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। और अगर हम डिटेल देखें इसकी इवेंट्स में जाके, तो इवेंट्स में अगर हम डिटेल देखते हैं एस्ट्रल लिमिटेड की, तो आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं कि इन्होंने Bonus Share इशू किया था और एक्स डेट थी इनकी 18 मार्च 2021, वन इस टू थ्री के Bonus Share इशू किया था। 2019 में भी उन्होंने वन इस टू फोर का Bonus Share इशू किया था। तो आप क्लियरली समझ सकते हैं कि इनका जो ट्रेंड सेट कर रहे हैं ये हर दो साल पे Bonus Share इशूइंग का। तो अभी भी अगर बाई करते हैं, लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करते हैं, तो आने वाले 2023 तक हमें इनमें Bonus Share की उम्मीद कर सकते हैं। ठीक है, ये तो हो गए Bonus shares की बात। अब यहाँ पे फिनोलेक्स इंडस्ट्रीज देखिए एक सौ सत्तर रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। कुछ दिन पहले अगर आपने इसको देखा होता तो ये 170 पे ट्रेड ना करके बहुत ज़्यादा शेयर प्राइस थी इसकी। तो ऐसा क्या हुआ कि भाई एक सौ सत्तर रुपये पे आ गया। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो एक्स स्प्लिट डे थी 15 अप्रैल 2021 थी, टेन इज टू टू की रेशियो में ये share split हुआ है फिनोलेक्स इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड, और इसको भी हमने अपनी वीडियोज़ में डिस्कस कर रखा है। तो आप समझ सकते हैं कि जो Stock Split होता है वो भी कितना हेल्पफुल होता है आपके लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में, क्योंकि ऐसे स्टॉक्स आप पोर्टफोलियो में रखते हैं और वो समय समय पे आपको Bonus shares इशू करते रहते हैं और कभी अपने शेयर का स्प्लिट करते हैं तो आपके नंबर ऑफ शेयर्स इंक्रीज होते हैं। ठीक है, हम यहाँ पे डिटेल्स में फंडामेंटल एनालिसिस नहीं कर रहे हैं क्योंकि फंडामेंटल एनालिसिस ऑब्वियसली इनके स्ट्रांग होते हैं। आप देख सकते हैं चार्ट पैटर्न कितना ज़बरदस्त चार्ट पैटर्न फॉलो करते हैं। तैंतीस हज़ार परसेंट का रिटर्न दिया है। अल्काइल अमाइंस लिमिटेड तीन हज़ार छः सौ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। डिविडेंड पेइंग कंपनियाँ होती हैं ये और अपने सेक्टर की वन ऑफ द लीडर्स होती हैं, फास्टेस्ट ग्रोइंग कंपनियां होती हैं। और यहाँ पे अल्काइल अमाइंस केमिकल्स लिमिटेड का अगर हम इवेंट्स देखें तो आप देख सकते हैं क्लियरली कितना ज़बरदस्त इन्होंने एक परफॉर्मेंस दिया और कंसिस्टेंटली डिविडेंड पेइंग कंपनी है। साथ ही साथ यहाँ पे आप देख सकते हैं share split किया इन्होंने 11 मई 2021 की इनकी एक्स डेट थी, जो फेस वैल्यू था पाँच, उसको स्प्लिट किया फेस वैल्यू दो में। तो ये पर्टिकुलर स्टॉक भी एक ऑप्शन हो सकता है आपकी पोर्टफोलियो में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए, जो कि आने वाले समय में आपको Bonus Share भी इशू कर सकता है। ठीक है, ये तो बात हो गई उन शेयर्स की जो कि भाई जिन्होंने ऑलरेडी Bonus Share या Stock Split कर दिया। यहाँ पे देख लेते हैं वरुण बेवरेजेज लिमिटेड ग्यारह सौ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है और इसमें देखिए एक तरह से साढ़े चार परसेंट की आज की मूव हुई है और इन्होंने भी वन इस टू टू का Bonus Share यहाँ पे इशू किया है, जिसकी कि एक्स डेट दस जून 2021 है। यानी कि 10 जून 2021 के पहले पहले आपकी पोर्टफोलियो में अगर ये रहता है तो आपको हर दो शेयर पे एक शेयर यहाँ पे बोनस मिलेगा वरुण बेवरेजेज लिमिटेड में। अब इसके बारे में हमने डिटेल में बात कर रखी थी, उससे पहले ये देख लेते हैं कि 2019 में भी उन्होंने वन इस टू टू का Bonus Share, तो हर दो साल पे आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आपको बोनस शेयर्स देते रहेंगे। ठीक है, तो जब हमने पहली बार डिस्कशन किया था इसका तो 990 980 रुपए के आसपास डिस्कस किया था और आज के दिन ये ट्रेड कर रहा है ग्यारह सौ रुपये के आसपास। ठीक है, यहाँ पे आरती इंडस्ट्रीज लिमिटेड का देख लेते हैं, सत्रह सौ दस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। इनकी एक्स डेट है 22 जून 2021, यानी कि अभी भी टाइम है। इसको अगर आप अपनी पोर्टफोलियो में रखते हैं तो आपको वन इस टू वन की रेशियो में Bonus Share इशूइंग्स होगी, यानी कि अगर आप 10 शेयर बाई करते हैं तो 22 जून 2021 के बाद जो रिकॉर्ड डेट होगी उसके बाद आपके पास टोटल 20 शेयर्स हो जाएंगे। ठीक, अब मान लीजिए एग्जांपल आपने 2019 में शेयर बाई किया होता है 10 शेयर्स इसके, तो आज की डेट में आपके पास ऑलरेडी 20 शेयर्स होते और इस पर्टिकुलर इशुएंस के बाद, बोनस इशुएंस के बाद आपके पास 40 शेयर्स हो जाते। तो इसी तरह का एग्जाम्पल्स आप समझ सकते हैं कि भाई विप्रो में कैसे केवल एक शेयर्स करोड़ों का रिटर्न्स दिया है अपने शेयर होल्डर्स को। तो हमेशा आप ध्यान में रखिए कि Bonus Share अगर आपको कंसिस्टेंटली दे रही है कंपनी तो उस कंपनी में ज़रूर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए और कम से कम 10-15 साल के लिए होल्ड करना चाहिए। ठीक है, यहाँ पे साधना नाइट्रो केम लिमिटेड अड़तालीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है और आज के दिन यहाँ पे देख सकते हैं कि नब्बे पैसे के आसपास मूव दिया है। हालांकि ये स्टॉक एएसएम लिस्ट में है, तो एएसएम लिस्ट क्या होता है इसके बारे में हमने डिटेल में डिस्कशंस कर रखे हैं। एडिशनल सर्विलांस मेजर्स होते हैं और ये शॉर्ट टर्म के लिए लगाए जाते हैं, मॉनिटरिंग के पर्पज़ से होते हैं, सेबी द्वारा स्टॉक्स पे और कंपनियों पे लगाए जाते हैं। ठीक है, स्मॉल कैप की कंपनी तो आगे चल के मिड कैप और लार्ज कैप में ग्रो हो सकती है। यहाँ पे अगर हम ऑल टाइम चार्ट देखें इसका तो आप देख सकते हैं ऑल टाइम चार्ट पे 6100% के आसपास रिटर्न्स दिया है। हालांकि डिविडेंड पे नहीं कर रहे हैं, ये डिविडेंड पे नहीं कर रहे हैं, बट यहाँ पे इवेंट्स में आप देखेंगे तो 2019 में इन्होंने डिविडेंड पे किया है और दो बार डिविडेंड पे किया है। तो ऐसी कंपनी में जनरली हम इन्वेस्टमेंट नहीं करते हैं जो कि हर साल डिविडेंड पे नहीं करते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं 2020 में मिस किया, उसके पहले कंसिस्टेंटली डिविडेंड पे नहीं कर रहे थे। हालांकि यहाँ पे कॉर्पोरेट एक्शंस में देखेंगे तो आप देख सकते हैं 2020 में इन्होंने Bonus Share इशू किया था और 2020 में Share Split भी किया था, 2019 में भी Share Split किया था। तो ये आप देख सकते हैं कि एक ज़बरदस्त यहाँ पे स्ट्रॉन्ग कंटेंडर थी ये as far as bonus share is concern, but consistently dividend pay नहीं कर रही है। तो इसको हम यहाँ पे एक तरह से डिस्कार्ड करेंगे, मॉनिटरिंग लिस्ट में रखेंगे। और रिसेंटली इन्होंने जो यहाँ पे अनाउंसमेंट की है, आप देख सकते हैं कि Bonus Share ये फिर से दे सकते हैं। तो ये 3 जून 2021 का अनाउंसमेंट में है। तो आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं कि भाई ये कंसीडर करेंगे Bonus Share डिक्लेरेशन के लिए जो भी इनकी मीटिंग होने वाली है 9 जून 2021 को। ठीक है, तो ज़रूरी नहीं कि जो कंपनियां bonus shares इशू करती है वो कंपनियां महान हों, वो कंपनियां बेस्ट हों और उन कंपनियों में ज़रूर से ज़रूर बाइंग करनी हो। तो यहाँ पे आप एक तरह से इसको अपनी मॉनिटरिंग लिस्ट में रख सकते हैं और सिंस ये पेनी स्टॉक की तरह ट्रीट कर सकते हैं इसको, तो आप अपनी पोर्टफोलियो का 1-2% से ज़्यादा ऐसे स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट मत करिए। ठीक है, जहाँ तक रही बात भाई कि बोनस मास्टर्स की, तो यहाँ पर Wipro limited, Motherson Sumi India limited और इन्फोसिस लिमिटेड, ये तीनों स्टॉक्स ज़रूर से ज़रूर हमारे पोर्टफोलियो में होना चाहिए। और ये तीनों स्टॉक्स रखते हैं तो लॉन्ग टर्म के लिए अगर हम रखते हैं तो आप देख सकते हैं कि लिटरली हर दो साल पे, हर दो तीन साल पे आपको bonus shares one is to one के रेशियो में मिलते रहते हैं। हमने अपनी पिछली वीडियोज़ में डिस्कस कर रखा है कि कैसे यहाँ पे विप्रो का केवल एक स्टॉक आपको एक अच्छा खासा रिटर्न्स दे सकता था। हमने अपनी वीडियोज़ में डिस्कस किया है कि कैसे मदरसन सुमी के केवल 100 स्टॉक्स यहाँ पे आपको लाखों का रिटर्न्स, करोड़ों का रिटर्न्स दे सकते थे। तो ऐसे स्टॉक्स में केवल 50 से 55 स्टॉक्स अगर बाई करके छोड़ देते हैं लॉन्ग टर्म के लिए तो आपको एक अच्छा खासा रिटर्न्स मिलता है just because of bonus shares. आप क्लियरली यहाँ पे देख सकते हैं 2013 में अगर आपके पास यहाँ पे 50 शेयर्स होते तो 2015 में 75 हो चुके होते और यही आप कैलकुलेशन कर सकते हैं दो बार के लिए। और तो क्लियरली यहाँ पे ढाई तीन सौ से ज़्यादा शेयर्स आपके पास हो चुके होते करंट सिचुएशन में जस्ट मदरसन सुमी लिमिटेड में। तो बस पाँच हज़ार दस हज़ार का इन्वेस्टमेंट लॉन्ग टर्म के लिए अगर करते हैं ऐसे स्टॉक्स में तो आपको लाखों करोड़ों में रिटर्न्स मिल सकते हैं। ठीक है, तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही दोस्तों। आई थिंक उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी और इसमें दी गई जानकारी आपके काम की होगी। हालांकि एक डिस्क्लेमर कि भाई किसी तरह का रिकमेंडेशन नहीं है कि ब्लाइंडली इन स्टॉक्स में बाई करिए। आप लोग के लिए इन्फॉर्मेशन लाते रहते हैं ताकि आप सीख सकें और नॉइज़ से बच सकें और एक प्रॉफिटेबल लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर बन सकें।